हलो अबरिवन,ầनलास् लास्स के अंदर हमने सेल्फ इंकंपिंटेबिटी में हीट्ampa मॉर्फिक इनकंपिंटेबिटी कि पा प्रो जब एक ही प्लान्ट के या एक ही स्पेसिस के फोलन उसी प्रश्णन को प्रमोट करता है और इन ब्रीडिंग को रोपता है एंड आउट्रोसिंग पर पर निसिचन को बढ़ावा देता है इसमें पोलन पिष्टल अपस में सलूलर लेवल पे भी इंट्रेक्शन करते हैं और उसके साथ-साथ जीन्स भी काम करते हैं तो इसमें अच्छे से उसमें डीटियल में स्टडी करा चुकी हूँ इसके साथ हमने सेल्फ इंकम्पेटि संबर आता है कि हेटーमॉफिक इंकम्पेटिबिट्टिय सेंट यह सकती राइस्टाइल हो सकती है जो कोमन होती ही वो होती है ऑफ इन पिनाइऻ और साग के लोग ुड्रीयन व्सक्राइब को अधर क्या होगी के इति मैं जुदों में फिर्वेटों होगी ध्रं रहेखर्वादाइब clear है एक तो ने स्टाइब निशोंगे कि उने साफ होगे यह एक ताहि चोटे हैं यह दोनों ही जिनके अंदर style छोटी है, that means, stamen या तो long है या medium है, तीसर जिनके अंदर medium है, तो उनके अंदर long medium है, तो इससे आप ऐसे समझ के चलिए, कि try style ही के अंदर हमने तीन पड़े, first style long है, second style medium है, third style short है, इसके साथ अब stamen कैसे होंगे, या तो medium होंगे, या short होंगे, यह हम स्टेमन की बात करते हैं, ठीक है, अब इसमें या तो long होंगे, या short होंगे, यहाँ पर या तो long होंगे, या medium होंगे, यह हम पढ़ चुके हैं, जो कि हम try style के अंदर पढ़ते हैं, चलिए, अब हमें जो आज topic स्टार्ट करना था, तो homomorphic incompatibility, homomorphic का मतलब, homo का मतलब समान, morphic का मतलब आकार की, तो इनकी आकार की समान है, लेकिन genes में difference है, और इसे genes level पर control किया जा रहा है, यानि कि इस तरह से आपको stigma मिल जाएगी, एक सेकेंड एक color दिखी नहीं रहा यहाँ, और इसी तरह से आपको यहाँ पर statement मिल जाएगी, दोनों की आकार की समान है, लेकिन फिर भी इनके अंदर interaction नहीं हो पा रहा, उसका reason यह है क्योंकि इने genes control कर रहे हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, homomorphic incompatibility, first of all, homomorphic incompatibility को start करने से पहले, इसके कुछ point ध्यान रख लीजिए, first, इसके अंदर क्या होता है, यह morphologically similar है, morphologically similar का मतलब, ऐसा है कि मैंने आपको बताया, homomorphic incompatibility के अंदर हमें morphology similar मिलती है, आकारी की एक जैसी मिलती है, दूसरा, इनके जो control है, वो genetic होता है, genes के तुरू control किया जाता है, यहां तक आपको point समझ में आ चुके होंगे, मैं पहले भी बता चुके हूँ, कि जो homomorphic है, हो समान आकार की वाले plant के अंदर होता है, और genes के तुरू control किया जाता है, यहां पर तो क्या था, आकारी की में ही difference था, इसलिए वो अपने आप ही नहीं आपस में इंट्रेक्टर पा रहे थे, लेकिन यहां पर आकार से हमें, उसके बाद भी इंट्रेक्शन नहीं हो रहा, that means क्या है, कि इनके अंदर genes control कर रहे हैं, genes से biochemical मान सकते हैं, अब यह point यहां पर यहीं है, अब यह दो टाइप की होती है, GSI और SSI, GSI का मतलब gametophytic self incompatibility, gametophytic का मतलब gametophyte क्या होता है, angio sperm में gametophyte क्या होता है, जैसा कि आप gametophyte को जानते हैं, कि आगर हम female gametophyte करें, तो embryo性 और अगर मेल gametophyte करें, तो आप जो पोलन बनाते हैं, जो पोलन बनता है, उस पोलन के बारे हम पढ़ते हैं, वो पोलन क्या होगा, male gametophyte, तो यहाँ पर male gametophyte के जो genes हैं, वो control करेंगे, और sporophyte के अंदर क्या होगा, यहाँ पर जो parental plant है, उसके genes control करेंगे, तो समझ लेते हैं सबसे पहले, यहाँ से एक diagram के थूप, देखिए, सबसे पहले, यहाँ दो तरखे plant दे रखें, देखिए यह, कि यह एक flower है, उसकी यह है, female reproductive organ, यानि कि यह है stigma, यह है style, और यह है ovary, जैसा कि इसमें दे रखा, यह है इतना part ovary का, यह है style और यह है stigma, और यह अंदर साइड है ovule, यह जो दिख रहे हैं आपको यह है, इसके stamen, ठेमन में यह जो यहाँ तसी यहाँ तक का part है, यह line वाला, यह है filament और यह है anther, अब pollen अगर सेम plant से आए, एक ही plant से आ रहे है, that means, कि यहाँ पर देखिए, जो plant है, वो कैसा है, S1, S2 का है, ठीक है, यहनि कि इसके अंदर genomic makeup कैसा है, इसके अंदर दो jeans है, S1 and S2, दोनो jeans है, उसके साथ साथ, यह जो pollen है, इनके अंदर भी jeans कैसे होंगे, S1 and S2, यहाँ पर भी S S1 and S2, stigma के पास भी S1 and S2, क्यों देखिए, यहाँ पर इस point को ध्यान रखिए, कि हमोमोर्फिक की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर अगर mother plant का gene S1 and S2 है, यानि कि अगर उसका genome का जो content है, वो S1 and S2, उसके पास एक S1 gene है, और एक S2 gene है, तो अगर mother plant के पास ही S1 and S2 gene है, that means, ज ऐसे कि यह कि, यह जो स्ट्यमन है, स्ट्यमन के पास भी S1 and S2 gene होंगे, और जो यह पिस्टिल है, इसके पास भी S1 and S2 gene होंगे, अब अगर यह फ्लार, पर इसके खुद के पोलन आते हैं, तो S1 and S2, अगर S1 and S2 से cross करेगा, तो नहीं germination होगा, यानि कि इनके बीच में fertilization नहीं होगा, देखिए, यह S1 and S2, यह आते हैं, देखिए, यहां पर आए, S1 and S2 दोनों आए, इसके stigma बर, तो यहां पर आकर रुख गए, यह आगे, पोलन ट्रीप का formation नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जब पोलन डिफ्रेंट प्लांट से आता है, जिसका genomic make-up S1 and S2 से बिल स्टिग्मा का होगा, जब बिल्कुल डिफ्रेंट प्लांट से आता है, तो उसका genomic make-up change हो जाता है, और वो easily यहां पर फटलाइज हो जाएगा, और अपनी पोलन ट्यूब बना देगा, तो क्या समझ में आया, होमोमोर्फिक S1 के अंदर, कि जब जीन्स सेम हैं, सेम प्ला इसलाइशन हो जाएगा, यहां तक यह point आपको समझ में आ चुका हो, जैसा कि दिखाया कि यह S1 and S2, दोनों के पास हैं, यहां पर भी है, और इस संथरी के पास भी S1, S2, इसके पास भी इसका भी जो होगा, मैकब, वो S1, S2 ही होगा, तो यह आपस में interact नहीं कर पारें, लेकिन अगर different plants आया है, जो कि क्या था, S3, और इस S3 ने आते ही, यहां पर अच्छे से pollen tube का formation कर दिया, और जाके fuse हो गया, यह देखिए, यहां पर fusion को भी सू कर रहा है, उसके साथ साथ यह pollen tube भी बनी, तो यह आपको समझ में आ चुका होगा, क्या समझाना चाह रही है, चलिए, अब homomorphic SI को भी हमने दो टाइप में differentiate किया है, कि यह भी दो टाइप की होती है, कौन-कौन सी GSI and SSI, GSI का मतलब क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, कि gametophyte और gametophyte इसके अंदर क्या है, या तो हम लें, तो male gametophyte में पोलन, और female gametophyte के अंदर हम लें, तो कि जो genes हैं, वो पोलन के main role play करते हैं, और sporophyte self-incompetibility के अंदर, जो sporophyte, sporophyte कौन सा mother plant, या parental plant, इसके genes, main role play करते हैं, चलिए, इसे अच्छे से study करते हैं, first of all, GSI के बारे में पढ़ते हैं, GSI, gametophyte self-incompetibility, gametophyte self-incompetibility कि इसके through complete हो रही है, by pollen genotype, कौन decide कर रहा है इसको, कि उस stigma पर वो pollen germinate हो या ना हो, ये कौन बार decide कर रहा है, ये उस pollen के genes decide करते हैं, कि वो same plant की stigma है, या उसी के same species की stigma पर नहीं होंगे germinate, तो अगर pollen के genes अपने आपको ही germination से रोकते हैं, same stigma पर तो उसे GSI कहेंगे, ये incompatibility में क्या, कौन से genes play कर रहे हैं, अगर हम generally बात करें, तो ये हमें, एक simple सा gene का cluster है यहाँ पर, वो single S gene को लिया जाता है, देखिए, यहाँ पर कुछ-कुछ point ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मैंने आपसे कहाता है, जिसे कि यह tricky है, तो यहाँ पर जो मैं आपको point बोलू, उन्हें ध्यान रखिएगा, यह first change कि यह poland की genotype से control होता है, दूसरा, क्योंकि यह poland है, तो poland का genotype कैसा होता है, haploid, poland grand haploid होता है, यानि कि single, या तो S1 ही होगा gene, या S2 होगा, या S3 होगा, इस तरह से single gene होगा, कोई भी, और यह जो incompatibility है, इसमें single gene को हम S से denote कर रहे हैं, इसे यहाँ पर एक hypothesis के त नोट कर रहे हैं कि इसके अंदर single gene है, haploid है, क्योंकि तो S1, S2, S3, S4, कोई भी, एक single gene होगा, यह gene S है, इसके यह सारे allele है, S1, S2, S3, S4, तो इन में से कोई भी, अगर एक allele होगा, उस poland के पास में, तो वो, अगर वैसा ही gene, उसकी stigma के पास भी है, तो वहाँ पोलिने नहीं होगा, तो इसे देख लिजी, यहाँ पर यहीं लिखा हुआ है, कि single S allele है, haploid है poland grain, क्योंकि poland unotype है, तो poland कैसा होता है, haploid, S allele के तुरू कंट्रोल हो रहा है, अब does a poland grain will grow in any pistol that does not contain the same allele, अगर एक poland grain को किसी भी पिश्टल पे ग्रो होना है, does a poland grain will grow in any pistol, इनके अगर किसी भी poland grain को, poland grain को अगर किसी भी पिश्टल पे ग्रो होना है, अगर उसे इस तरह से ट्यूब बनानी है, तो क्या होना चे, that does not contain the same allele, तो उस poland को क्या करना है, उस poland को same allele contain नहीं करना, यानि कि, अगर उस poland का S1 genomic make-up है, यह poland है, उसका genomic make-up S1 है, तो जो यह stigma है, यह भी S1 होगी, तो यह possible नहीं होगा, ठीक है, अब जो दूसरा poland है, इसके पास में S2 है, stigma कैसी होगी, stigma तो, दो genes, क्योंकि poland ही सिर्फ meiosis से बना है, तो यहाँ पर meiosis हो चुका है, अब यहाँ पर देखिए, S1 and S2 है, इसका और इसका सिर्फ meiosis हो गया, इसलिए यहाँ पे, haploid है content, देखिए मैं जो आपको point समझाना चाहरा है, समझ लीजेगा, मैं बार बार साधी तो poland बना tetrad बनते हैं इस तरह से, और इनका genomic makeup कैसा होता है, haploid, N, ठीक है, और इसलिए इसको हमने S1 लिखा कि इसके पास एक single gene है, लेकिन जो stigma है, stigma style, ovary, यह सारे ovary के अंदर सिर्फ और सिर्फ ovule का जो formation हुआ है, वो किससे हुआ है, जो ovule कह सकते हूँ है, embryo सा कह सकते हूँ, उसका formation meiosis की बाद हुआ है, लेकिन यह stigma style और जो ovary के outer covering है, integuments वगेरा, वो सब कैसे हैं, वो सब ovary stigma ले ले ले, चाहिए style ले ले, चाहिए integument वगेर ले ले ovary के, यह सभी diploid है, diploid है मतलब इनके पास S1, S2 या S2, S3 या S1, S4 इस तरह से deployed, दो jeans होंगे, तो जब, इस poland के पास S1 है, और वो इसके पास आएगा, तो यहाँ पर नहीं fuse हो पाएगा, क्योंकि इसके पास पहले से ही S1 है, अगर S2 आता है, तो भी यही scene रहेगा, लेकिन, अगर S3 आता है, तो यह यहाँ पर, fuse हो जाएगा, fertilization हो जाएगा, इससे आ आगे diagram के तो समझ लीजिएगा, यहाँ तक complete हो गया, कि does a poland crane, will grow in any pistol, अगर उसे किसी pistol पर grow होना है, तो उसको same allele content नहीं करने है, ठीक है, जैसा कि अगर हम SSI में पढ़ते हैं, तो SSI में क्या होता है, अगर हम SSI के contrast में पढ़ें, कि अगर S2 poland है, ठीक है, from an S1, S2 parental, will grow down and S1, S3 style, कि S2 poland, S1, S2 के उपर तो grow नहीं होगा, लेकिन अगर यह S1, S3 पर जाएगा, तो यहाँ पर grow हो जाएगा, इसे diagrammatic समझ लीजिए, आपको जो इसमें point ध्यान रखने हैं, वो सरफ यह 3 point हैं, एक यह, दूसरा यह, और तीसरा यहाँ तक, यह जो लाइने से आप diagram समझा देती हूँ, मैं, चलिए, कि देखिए, मान लेते हैं, कि यह जो poland है, इन poland का, इसका भी S1, S2 है, और यह भी, यह S1 है, और यह भी, यह S2 है, दोनों ही, नहीं कर पाए, अब यहाँ पर, तीनों ही, जो style है, तीनों ही style का, जो gyro-mic content है, वो same है, यह जो जो दूसरा है, वो मान लेते हैं, कि यह है, S3, तो देखिए, यह यहाँ पर germinate हो गया, अब यहाँ पर, यह S3 है, और यह S4 है, तो दोनों ही germinate हो गया, तो simple सी चीज क्या, कि अगर Poland का, and pistol का, दोनों का ही, S1, S2 में से, कोई भी एक, भी gene दोनों के पास SAM हुआ, चाहे Poland के पास, क्योंकि Poland थो upload रहेगा, इसके पास, या तो S1 होगा, या S2 होगा, जो कि अगर pistol के S1, S2 में से, किसी भी एक से, मैच करेगा, तो वहाँ पे, pollination, clearly नहीं होगा, Poland pistol interaction नहीं होगी, fertilization नहीं हो पाएगा, यह process अपको समझ में आ गया हो, आई हो, चलिए next में देखते हैं, अब आता है, इसको एक बार आप यहाँ से समझ लीजिए, और अच्छे से, कि देखिए, यह है S1, S2 का enter, ठीक है, इसके पास में S1 gene है, S2 है, और S1 है, फिर S2 है, यह कि इसके पास जो इसका, जिरोमिक कंटेंट का S1, S2, अब यह पिश्टिल है, पिश्टिल कैसी है, S3 और S4 की, अब यह S3 और S4 की है, यह S1, S2 से बिलकुल परे, अगर यह पिश्टिल होती, S1 और S2 की, तो यह यहाँ पर germinate ही नहीं हो पाते, ठीक है, लेकिन पिश्टिल में क्या S3 और S4, तो य इस स्टिग्मा के पास में, इस स्टाइल के पास में, S1 और S2 जीन नहीं है, तो यह आराम से यहाँ पर germinate हो जाते हैं, अच्छे से pollen ट्यूब बनती है, और जाकि ओविल से fused हो लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक और पिश्टिल है, जिसका जिनोमिक मेकप है, व यहाँ पर ग्रोग कर जाएगा, I hope आपको यह point समझ आ गए हो, क्या कहना चारी हो, simple सा यही, कि अगर पोलन का एक भी जीन, पिस्टिल के जीन, दौनों जीन में से किसी भी एक जीन से मैच खाएगा, तो वो पोलन जर्मिनेट नहीं होगा, और उसका जो दूसरा वाला पोल JSA को पढ़ने के लिए आपको यहाँ पे कुछ point में याद दिला रही हूं, उन्हें याद रहीजेगा, first point, कि जो genomic makeup है, वो किसका main role play कर रहा है, पोलन का, पोलन कैसा है, haploid, यानि कि उसके पास सिर्फ single gene होगा, single gene होगा, चाहे वो, और वो S का कोई भी allele हो सकता है, third, क्योंकि पोलन कब बनता है, पोलन बनता है मियोसिस के बाद, तो इसमें मियोसिस हो जाता है, fourth, जो पोलन का germination है, वो stigma की surface को बेद लेता है, यहीं सरफेस, after stigmatic surface, after लिख दीजे, यहां पर, कि यह देखिए, यहां पर यह stigma की surface के अंदर आगया, stigma की surface तो यह थी खाली, आउटर वाली, लेकिन इसके अंदर आगया, तो यह stigma की surface के परही होगा, यहां तक आपको यह point समझ आ गए होगे, अगर हम बात करें SSI की, तो SSI के अंदर पहले, आपको यह सब समझाने से पहले, simple सा जैसा कि मैंने कहा था, कि इसके अंदर parental plant, man role play करता है, क्योंकि sporophyte क्या होता है, parental plant ही होता है, उसका तो genomic makeup है, वो man role play करेगा, ठीक है, parental plant का genomic makeup role play करता है, दूसरा, meiosis से पहले होगा, before, यह और अची से समझा दूँगी, तीसरा point, stigma की surface पर ही, on stigmatic surface होगा, जो भी काम होगा, stigma की surface से बिलकुल नीचे नहीं आगा, आएगा वहीं के वहीं, जो भी होना है, वहीं होगा, तो यहां तक आपको इपॉइंट समझ में आए हो, इसको यहां से देखिए, कि जब हम gametophytic की बात करते, तो यह जो पोलन्स बने, इन में से कोई भी एक पोलन्स अगर इन से किसी से भी समानता रखता था, तो वह देखिए, इस स्टिग्मा की सर पे इसको भेज चुका है, इसके बाद इसका जर्मिनीशन रुका, लेकिन अगर हम इस पोरोफेटिक की बात करें, तो देखिए, यहां पे S1, S2, S2, यह सारे ही पोलन्स है, ठीकिए, इनका जिनोमिक मेंकप क्या है, इस एंथर का ही जिनोमिक मेंकप S1, S2 है, तो इन पोलन्स की पास भी S1 या S2 ही होगा, अब इस S1 या S2 जिनोमिक मेंकप बाले पोलन्स, जब स्टिग्मा पे जाते हैं, S3, S4 बाले पे, तो यह यहां पर easily fertilized हो जाएंगे, जैसे कि यहां हुआ, लेकिन अगर यह यहां जाते हैं, तो यहां देखना, आपने यह नौट किया था, कि यहां पर एक तो fertilized हो ही गया, लेकिन यहां पर क्या हुआ, यहां पर दोनों का ही fertilization रूख गया, तो simple सा, और वो भी S2 पर स्टिग्मा की surface पर ही रूख गया, तो मियोसिस से पहले हुआ इस्टिग्मा की surface पर रूख जाता है, और यहां पर दोनों का जो pollination interaction रूख जाती हैं यहां पर, जो SAM है उसकी रूखती है, बाकि different वाली की होती रहती है, यहां पर दोनों जो pair आए हैं उनकी रूख जाती है, यहां तो आपको पॉइंट समझ आ गया हो, SSI के बारे में एक हलका सा पढ़ लेते हैं, SSI क्या है, SSI sporophytic parental plant genotype, यहां कि SSI किसके तुरू, control हो रही है, self-incompatibility, आप यह से आप कह सकते हैं, sporophytic self-incompatibility, नाम ही इसका है, sporophytic, sporophyte का मतलब जो, sporophyte होता है, जो एक vegetative plant body है, वो अगर self-incompatibility को role play करें, vegetative plant body, यहां कि parental plant, अगर इसके genome, self-incompatibility को control करते हैं, तो SSI कहते हैं, यह sporophytic parental plant, जिनों टाइप दररा, control होते हैं, देखें, यहां पर यहां तक हुआ, अब इस point को समझेगा, कि rejection of, self pollen, is controlled by the deployed genotype of the sporophyte generation, यह, कि जो sporophyte होता है, वो sporophyte क्या है, वेजीटेटीव है, और वेजीटेटीव की जो cell होती है, वो deployed होती है, तो यहां पर यही लिखा, rejection of the self pollen, जो self pollen को rejection होता है, वो sporophyte की generation है, जो plant की gene है, deployed gene, वो control करते हैं, यहां तक आपको यह point समझ आ चुका होगा, चलिए, अब बाकी जो इसकी depth में study है, यह हम next class के अंदर करेंगे, इससे पहले आपको पूरा SSI में complete करा चुकी हो, इसके जो example है, GSI के, वो है, कि GSI पोलन जीनो टाइप के थुरू कंट्रोल हो रहा था, एक single S.L.E.L. काम कर रहा होता है, और वो haploid होता है, यह पिस्टिल पर जाते हैं, अगर वो SAM पिस्टिल और पोलन की जीन सेम होए, तो इनके बीच में इंट्रक्शन नहीं होगी, मियोसिस की बाद होता है, और stigma की surface के अंदर होता है, इसके साथ सत्यांपर एक्जांपल हैं, वो solenasi liliasi and gramini family के अब next class के अंदर हम SSI को थोड़ा और डीटील में बढ़ेंगे, और इसके बाद में दौनों की comparative study करेंगे, और इसका beneficial point पढ़ते हुए, इस self incompatibility को खतम करेंगे, चलिए, अगर अभी भी आपको कोई doubt हो, कुछ point समझ ना आई हो, तो आप मुझसे पूर सकते हैं, till then learn करते रहिए, thank you